जो बिल्डिंगें बनती है company के अंदर हो या बाहर में बिल्डिंग हो, चौंकाने वाला ये बात है कि यहाँ पे लाखों लाख मजदूर काम कर रहे हैं, लेकिन रजिस्ट्रेशन यहाँ पे मात्र इकतीस हज़ार का रजिस्ट्रेशन है। तो एल के यहाँ पचास हज़ार मजदूरें काम करते, उसका भी किसी भी लेबर का मतलब निबंधन नहीं है। तो निबंधन नहीं होने के कारण लेपेट में कंप्लेन भी करता है तो उसके ऊपर कोई सुनवाई नहीं होता है। जो एसआई है वो भी उनसे नहीं मिल पाता है, जो उसका पीएफ कटता है वो भी नहीं हो रहा है। तो लेबर के साथ बहुत बड़ा धोखा हो रहा है। टाटा company है, टेलको company है, लाफार्ज company है, सबके यहाँ बिल्डिंगें बनती है, लेकिन कोई भी आदमी, कोई भी company शेष राशि जम, जमा नहीं करता। सरकार को अरबों अरबों रुपया का चूना लगाता है। डिपार्टमेंट से हमने ये भी मांगा था कि आप जब जो बिल्डिंगें निबंधित नहीं है उसके ऊपर आप क्या कार्रवाई कर रहे हैं, तो जवाब दे रहे हैं कि शून्य, किसी पे भी कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। आपने कितना क्रिमिनल केस किया तो उस पर भी क्रिमिनल केस भी नहीं है। तो हर तरफ से मजदूरों के साथ शोषण, जिसमें सरकार भी शामिल है, लेबर डिपार्टमेंट साई। अगर सपोज कीजिए company के अंदर बिल्डिंगें बनती है, लेबर गिर के मर जाता है, वो खबर आज तक बाहर भी नहीं आता है। लेबर का माँ बाप बच्चा सब अनाथ हो जा रहा है, लेकिन उसका सुनवाई करने वाला कोई नहीं है।
नमस्कार, सोशल संवाद में स्वागत है। कहने के लिए ये जो शहर है वो मजदूर की नगरी है। मजदूरों से हर किसी की रोजी रोटी चलती है। कंपनियों को लाखों करोड़ों का मुनाफा होता है। सबका अस्तित्व यहाँ पर मजदूर से जुड़ा हुआ है। लेकिन सबसे दीनहीन हालात में कोई है तो मजदूर है, और ख़ासकर जो कॉन्ट्रैक्ट मजदूर है। यहाँ कम से कम 10 से 15 लाख मजदूर काम करते हैं, लेकिन उनकी स्थिति क्या है और क्या हमारा जो श्रम विभाग है, क्या हमारी सरकार है और कितना व्यवस्था उनको लेकर चिंतित है। आप जब नज़र डालेंगे, जिधर नज़र डालेंगे उधर निराशा ही निराशा आपको हाथ लगेगी। न्यूनतम मजदूरी तो छोड़ दीजिए, उन्हें किसी भी तरह का अधिकारों से सब तरीके का वंचित है। सिर्फ कागज़ पर कहने के लिए, दिखावा के लिए सब कुछ होता है, लेकिन हकीकत जब आप उसके नीचे उतरते हैं तो आप देखते हैं कि यहाँ तो कुछ है ही नहीं। कानून का क्या राज होता है वो सिर्फ मजाक बन के रह जाता है। हमारे साथ आरटीआई एक्टिविस्ट सदन ठाकुर है। इन्होंने ऐसी ही कुछ सूचना मांगी थी श्रम विभाग से कि क्या कुछ आपके पास आंकड़े हैं और आप क्या काम कर रहे हैं। तो सूचना एक तरीके से चौंकाती है और निराश भी करती है। हालांकि ऐसे मुद्दे तो हमारे पास लगातार आते रहते हैं लोग समस्या को लेकर, लेकिन उसको लेकर कोई संवेदनशील नहीं है, सिर्फ मजाक होता है। पहले हम इनकी सूचना की बात करते हैं, तब आगे की हम बात आपको बताएंगे। सदन जी, जो आपने श्रम विभाग से सूचना मांगा है, क्या कुछ मिला है और क्या आपके सवाल थे, उसके क्या जवाब है?
देखिए, हमने श्रम विभाग से आठ मुद्दों पे सूचना मांगा था, जिसमें टाटा company से लेकर जितने भी यहाँ पे कंपनियाँ हैं, सरकारी गैर सरकारी जो बिल्डिंगें बनती है, तो यहाँ पे हमने उनसे मांग पूछा था कि आप जो बिल्डिंगें बनती है company के अंदर हो या बाहर में बिल्डिंग हो, तो जो भी जो भी हो, तो आपने कितने मजदूरों का निबंधन कराया।
सरकारी प्राइवेट कुछ भी हो,
तो आपको चौंकाने वाला ये बात है कि यहाँ पे लाखों लाख मजदूर काम कर रहे हैं, लेकिन रजिस्ट्रेशन यहाँ पे मात्र इकतीस हज़ार का रजिस्ट्रेशन है। तो आप हमको ये बताइए कि जो लाखों लाख मजदूर काम कर रहे हैं उनका निबंधन नहीं है, तो निबंधन नहीं है तो उनको पैसा जो मिलता है वो कैसे मिलेगा? वो काम करा के भी हो सकता है पैसा नहीं दे, इसलिए कि निबंधन अगर लेबर डिपार्टमेंट में कंप्लेन भी करता है तो उसके ऊपर कोई सुनवाई नहीं होता है, इसलिए कि वहाँ पे उनका निबंधन नहीं रहता है। निबंधन नहीं होने के कारण न उसको मतलब पीएफ कटता है, सेफ्टी सुरक्षा जो भी हो वो उनको नहीं मिल पाता है।
सेफ्टी सुरक्षा सामाजिक
जो एसआई है वो भी उनसे नहीं मिल पाता है, जो उसका पीएफ कटता है वो भी नहीं हो रहा है। तो लेबर के साथ बहुत बड़ा धोखा हो रहा है। और दूसरा हमारा क्वेश्चन था कि आपने अभी तक बिल्डिंग जो बिल्डिंगें जो बनाती है कंपनियां, तो बिल्डिंग company जैसे मान लीजिए एल भी बिल्डिंग बनाती है, एल भी बिल्डिंग बनाता है, तो एल प्राइवेट है तो वो company के अंदर भी बिल्डिंग बनाती है।
प्राइवेट बिल्डर
तो एल के यहाँ पचास हज़ार मजदूरें काम करती है एल में, एल company में, लेकिन उसका भी किसी भी लेबर का मतलब निबंधन नहीं है। तो निबंधन नहीं होने के कारण मजदूरों को जो मिलने वाला सुविधा है वो नहीं मिल पाता है। तो उसी को लेके हमने लेबर डिपार्टमेंट से आठ बिंदुओं पर सूचना मांगा था कि आप जो पहला क्वेश्चन हमारा था कि आपके यहाँ जो बिल्डिंगें बनती है, जो बिल्डिंगें बनती है तो उसमें आपने 2016 से लेके अभी तक पाँच साल में कितने शेष राशि का आपने वसूल किया। तो उन्होंने कुछ छोटा मोटा आंकड़ा दिया है, पाँच छः आदमी का आंकड़ा दिया है। सोचिए, हर साल हजारों हजारों बिल्डिंगें बनती है, तो उसमें मतलब हजारों मजदूर भी काम करते होंगे, लेकिन किसी का भी निबंधन उसमें नहीं है, ना शेष राशि जमा है।
शेष राशि
मात्र छः आदमी पे जो हमने सूचना दिया है, दिया गया हमको, उसमें मात्र छः आदमी पे ही छः मतलब छः साल का सूचना हमको मिला है, जो उन्होंने शेष राशि जमा कराया।
नोटिस
न टाटा company इतना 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 बड़ा बड़ा company है, टाटा company है, टेलको company है, लाफार्ज company है, सबके यहाँ बिल्डिंगें बनती है, लेकिन कोई भी आदमी, कोई भी company शेष राशि जम, जमा नहीं करता। सरकार को अरबों अरबों रुपया का चूना लगाता है। तो उस पर लेबर डिपार्टमेंट से हमने मांगा था, तो लेबर डिपार्टमेंट से हमने ये भी मांगा था कि आप जब जो बिल्डिंगें निबंधित नहीं है उसके ऊपर आप क्या कार्रवाई कर रहे हैं, तो जवाब दे रहे हैं कि शून्य, किसी पे भी कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। हम उसके बाद हमने पूछा था कि आपका जो मतलब श्रम अधीक्षक हैं, आपका वन और टू श्रम अधीक्षक, दो दो अधीक्षक यहाँ पे आपने रखा है, तो श्रम अधीक्षक के द्वारा आपने कितने बिल्डिंगों का निरीक्षण कराया, आपका कम, कितने company में जाके निरीक्षण करा, कितना लेबर आपका काम कर रहा है, उसमें भी शून्य। तो हर चीज़ में शून्य है। फिर हमने मांगा था कि जो आप, आपका जो बिल बिना निबंधन का जो मतलब काम कर रहा है, तो उस ऐसे निबंधन क्या क्या आप, आपने कितना क्रिमिनल केस किया, तो उस पर भी क्रिमिनल केस भी नहीं है।
काम कर रहे हैं।
तो हर तरफ से मजदूरों के साथ शोषण, जिसमें सरकार भी शामिल है, लेबर डिपार्टमेंट साई। हमको तो लगता है कि लेबर डिपार्टमेंट कोई सबसे कोई मतलब नहीं है। जो जाता है लेबर, लेबर का हित में कुछ काम नहीं करना, अपना पॉकेट भरना है, चाहे वो लेबर डिप्टी लेबर कमिश्नर हो। देखिए, लेबर कमिश्नर साहब का तीन तीन जिला का प्रभार है, वो पूरे कोलाहन का मतलब डिप्टी लेबर कमिश्नर हैं। तो हमने तीनों जिला का मांगा था, लेकिन केवल हमको यहाँ पे जमशेदपुर के केवल हमको दिया गया, जो आदित्यपुर भी इसमें शामिल है तो वही भी दिया गया। सरायकेला का नहीं है, चाईबासा का नहीं है। तो लाखों लाख मजदूर काम करता, उसके साथ धोखा हो रहा। अगर सपोज कीजिए company के अंदर बिल्डिंगें बनती है, लेबर गिर के मर जाता है, वो खबर आज तक बाहर भी नहीं आता है। लेबर का माँ बाप बच्चा सब अनाथ हो जा रहा है, लेकिन उसका सुनवाई करने वाला कोई नहीं है। तो सब चीज़ में जीरो जीरो है। आप हमको बताइए कि उसका एस I नहीं कटेगा, उतने दिन आपका सालों साल काम करता है। company के अंदर सरकार का नियम है कि अगर company के अंदर कोई लेबर अगर जाएगा तो उसका निबंधन होना जरूरी है। अगर निबंधन नहीं है तो लाखों लाख मजदूर company के अंदर कैसे जा रहा है? टाटा company गेट पास कैसे बना रहा है? उसका सेफ्टी कैसे बन रहा है? तो उसका निबंधने नहीं है, तो उस विषय पे लाखों लाख मजदूरों के साथ धोखा जो हो रहा है उसका सुनवाई कौन देखेगा? जब यहाँ का सरकार ही सुनवाई नहीं कर रहा है तो आप हमको बताइए कि ये सुनवाई करेगा कौन? लेबर के साथ कौन खड़ा होगा?
जो मुद्दा है आप समझ गए होंगे, जो इन्होंने सवाल मोटे तौर पर पूछा था, जिसका जवाब निराशाजनक है, उस तरीके से नहीं मिला। अगर सचमुच में सच्चाई ये है तो लेबर डिपार्टमेंट को भी सोचना चाहिए और मजदूरों को भी सोचना चाहिए। जब तक वो अपने हक के लिए नहीं ये करेंगे तो इसी तरह उनका शोषण होता रहेगा।
देखिए, हम जितने भी लेबर, जितने भी मजदूर, चाहे वो company के अंदर हो या company के बाहर हो, आप अपना निबंधन कराइए। हम हम आपसे अपील करते हैं कि आप अपना निबंधन कराइए। अगर आप निबंधन कराते हैं तो आप ही को बेनिफिट मिलेगा, आपके बच्चे को बेनिफिट मिलेगा। अगर आप निबंधित है तो आपका पीएफ कटेगा, आपका एसआई मिले, एसआईए का फ़ायदा मिलेगा, उससे आपका अगर कोई बीमारी होता है तो उसका आपका इलाज होगा। अगर पीएफ का पैसा अगर आपका जमा है तो आपका बच्चों का जो भविष्य है, आपका पारिवारिक भविष्य है, वो आपका उज्जवल होगा। इसलिए आपको हम हाथ जोड़ के विनती करते हैं कि आप लेबर डिपार्टमेंट में अपना निबंधन कराइए और अपने परिवार को सुरक्षित रखिए। ये हमारा आपसे नम्र निवेदन है मजदूरों से, जो company अंदर काम करते हैं, लेबर ठेकेदार के अंदर काम करते हैं या बिल्डिंग बिल्डिंग के यहाँ काम करते हैं, तो आपसे मेरा दरख्वास्त है कि आप केवल निबंधन कराइए, आप लेबर डिपार्टमेंट निबंधन कराइए और अपना हक का लड़ाई लड़िए। अगर आपका निबंधन है तभी आपका हक मिलेगा, अगर आपका निबंधन नहीं है तो आपके साथ हमेशा शोषण होते रहेगा। इसलिए आप निबंधन जरूर कराइए।
धन्यवाद। तो यही जो <clears throat> हमने अपील करना था वो इन्होंने किया, ये बहुत ज़रूरी है। तो हमारा भी यही आग्रह होगा कि आप अगर निबंधित नहीं हैं तो कराइए और अपनी हक की जो बात है, कई बार मजदूर कहते हैं कि कहने के लिए तो बहुत कुछ है लेकिन हम सामने नहीं आ सकते हैं क्योंकि नौकरी जाने का खतरा है। तो आप बिना नाम बताए भी आप व्हाट्सएप के माध्यम से, आप कमेंट करके, आप इनबॉक्स में आप अपनी प्रॉब्लम्स डाल सकते हैं company के नाम के साथ, आपकी नाम की कोई ज़रूरत नहीं। उन सूचना को हो सकता है कि जो आप हमें पहुंचाएंगे उसको हम बिना नाम लिए ही, आपका नाम बिना बताए, वो हम सही जगह पहुंचाने के लिए उन मुद्दों पर कोशिश करेंगे। तो आपको लेकिन आगे बढ़ना होगा, तभी जाकर आपकी हक की लड़ाई लड़ी जा सकती है। अपने सहयोगी शेष राममूर्ति के साथ शशि भूषण, सोशल संवाद न्यूज़, झारखंड।